नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, कहते हैं कि हर महिला के जीवन का सपना होता है माँ बनने का। एक समय ऐसा होता है जब वह माँ बनने का सुख भोग सकती है। इस परम सुख का एहसास किसी भी स्त्री के जीवन को पूरी तरह से परिवर्तित कर देता है, क्योंकि उसका यह जीवन अब उसका ही नहीं रहता है, बल्कि उसके शिशु का भी हो जाता है। साथ ही आपको बता दें कि गर्भावस्था जीवन का एक संवेदनशील पड़ाव होता है। कहा जाता है कि इस समय महिलाओं के शरीर में कई तरह के बदलाव भी होते हैं और इस समय शिशु माँ के पेट के अंदर रहता है, तो कुछ चीजें गर्भस्थ शिशु के लिए सही भी हो सकती हैं और कुछ गलत भी। इसीलिए आज की इस खास वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि गर्भवती महिलाओं को अपने खान-पान में कौन-कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए। दोस्तों, गर्भवती महिलाओं को एक चीज से प्रेगनेंसी के दौरान परहेज करना चाहिए और वह चीज है पपीता। कहा जाता है कि गर्भवती महिलाओं को पपीता का सेवन नहीं करना चाहिए, लेकिन वहीं ये भी है कि इस वक्त में फल खाना फलदायी माना जाता है। तो अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर पपीता खाने से परहेज क्यों किया जाता है। सबसे पहले आपको बता दें कि पपीते में विटामिन सी, फॉलिक एसिड और फाइबर का भंडार होता है, जो कि एक गर्भवती महिला के शरीर के लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन यह तभी जब पपीता पूरी तरह से पका हुआ हो, ये सारे गुण उसमें मिल जाएंगे। वहीं ये भी कहा जाता है कि अगर पपीता पूरी तरह से पका ना हो तो गर्भवती महिलाएं इसका सेवन भूल कर भी ना करें। पपीता अगर पका भी हुआ है तो इसे बहुत कम मात्रा में ही खाएं और डॉक्टर का परामर्श भी अवश्य लें। कई लोग पपीते का शेक भी तैयार कर उसको पीते हैं, लेकिन आपको बता दें कि पपीते का शेक पपीते की जो मात्रा होती है उसको कम कर देता है। उसका बीज या उसका छिलका अगर गलती से उसमें चला जाए तो उसका सेवन आप ना करें, क्योंकि वह आपके लिए खतरनाक भी हो सकता है। अगर बात करें कच्चे पपीते की तो उसमें लेटेक्स पाया जाता है, जो कि शरीर में गर्मी पैदा करता है और गर्भाशय में भी इसकी वजह से संकुचन प्रारंभ हो सकता है, जिसकी वजह से शिशु की गर्भाशय में ही मौत भी हो सकती है। इसीलिए आप पपीते का भूलकर भी सेवन ना करें। इसके अलावा आप अन्य फलों का सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी ये खास जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। धन्यवाद।